Hi guys, welcome you all once again. So इससे प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने स्क्वायर वेव्स को जनरेट किया था with the help of timer zero. Okay, और इसमें बेसिकली हम लोगों ने किया क्या, जब तक कि हम लोगों के Timer ज़ीरो की वैल्यू 127 से बिलो थी तब तक हम लोग अपनी एलईडी को ऑन रख रहे थे, मतलब कि हम लोगों का सिग्नल जो था वो हाई था। और जैसे ही ये वैल्यू 127 से एक्सीड कर जा रही थी वैसे ही हम लोगों ने अपनी ये जो पल्स थी इसको लो कर दिया था। तो बेसिकली यहाँ पर हुआ क्या, एक Square Wave जनरेट हुआ था और ये एवरी 130 मिली सेकेंड्स के बाद अपने स्टेटस को चेंज कर रहा था। सो, जो टोटल टाइम हम लोगों का यहाँ पर आया था वो basically 130 plus 130 that is equal to 260 milli seconds के अप्रॉक्स आया था। और इसके हिसाब से अगर आप फ्रिक्वेंसी निकालते हैं तो ये 3.85 हर्ट्ज़ के आसपास आया था। ओके, सो नेक्स्ट हम लोगों का टास्क यहाँ पर यह है कि हम लोगों को अपनी जो एक पल्स है इसकी विड्थ को बढ़ाना है। जो ये 130 मिली सेकेंड था हम लोगों का टाइम, इसको हम लोगों को इंक्रीज करना है। इस चीज़ को हम लोग इंटरप्ट के थ्रू जितना चाहें उतना बढ़ा सकते हैं, बट इनिशियली हम लोगों ने इसको यूज़ नहीं करना है। फिलहाल हम लोगों को देखना है विदाउट इंटरप्ट हम लोग अपनी इस विड्थ को किस लिमिट तक बढ़ा सकते हैं। सो, यही हम लोगों का नेक्स्ट टास्क होगा। इस टास्क में हम लोग अपनी एलईडी को PB0 से कनेक्ट करेंगे और इनिशियली उसकी वैल्यू जो है वो ऑन रहेगी, और जैसे ही हम लोगों का Timer 255 रीच करेगा उस कंडीशन में हम लोग अपने एलईडी के स्टेटस को कॉम्प्लीमेंट कर देंगे। मतलब कि अगर वो ऑन था तो उसको ऑफ कर देंगे और अगर वो ऑफ था तो उसको ऑन कर देंगे। सो, ये चीज़ बेसिकली काम कैसे करेगी, देखिए हम लोगों का ये Timer है जो कि ज़ीरो से स्टार्ट होता है और 255 के बाद ओवरफ्लो होता है। ओके, सो इनिशियली हम लोगों की जो एलईडी है वो ऑन रहेगी और ये कब तक ऑन रहेगी, जब तक हम लोगों का वैल्यू 255 रीच नहीं करता। ओके, यहाँ पर हम लोगों का 255 है। सो, जैसे ही ये 255 रीच करेगी हम लोग अपने एलईडी के स्टेटस को कॉम्प्लीमेंट कर देंगे। मतलब कि जैसे ही वैल्यू 255 पहुंची एलईडी को हम लोग ऑफ कर देंगे और इसके बाद 255 के बाद हम लोगों का जो Timer है वो ओवरफ्लो होके ज़ीरो आ जाएगा और एलईडी हम लोगों की ऑफ ही रहेगी। ओके, और अगेन हम लोगों का जो Timer है वो काउंट करते हुए 255 पहुंचेगा और जैसे ही ये वैल्यू 255 रीच करेगी वैसे ही हम लोग अगेन कॉम्प्लीमेंट करेंगे। सो प्रीवियस हम लोगों का स्टेटस ऑफ था तो अगेन हम लोगों की एलईडी ऑन होगी। ओके, फिर अगेन हम लोगों का Timer ओवरफ्लो होगा और एलईडी ऑन रहेगी टिल ये 255 रीच नहीं करता। सो, इसका रिजल्ट बेसिकली ये होगा कि हम लोगों की जो एलईडी है वो 260 मिली सेकेंड्स के बाद ऑन और ऑफ होगी। सो, इसके हिसाब से हम लोगों का जो टोटल टाइम है वो आएगा 522 मिली सेकेंड्स के अप्रॉक्स।
और इससे अगर आप फ्रीक्वेंसी निकालते हैं तो 1.92 हर्ट्ज़ के आसपास इसकी फ्रीक्वेंसी आएगी। और ये जो हम लोगों का 261 मिली सेकेंड है, ये मैक्सिमम विड्थ है जो कि हम लोग बेसिक Timer से जनरेट कर सकते हैं। इससे लार्ज विड्थ अगर आप लोगों को जनरेट करनी है तो इंटरप्ट को ही आपको यूज़ करना पड़ेगा। सो, इस चीज़ का हम लोग पहले सिमुलेशन करते हैं और फिर इसकी प्रोग्रामिंग को देखेंगे। सिमुलेशन में आप लोगों को कोई भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हम लोगों को Atmega8 की ज़रूरत है, एक एलईडी की आपको ज़रूरत होगी और एक ऑसिलोस्कोप आप लोगों ने ऐड करना होगा। सो, ये हम लोगों का सिमुलेशन है, इसको आप लोग खुद से ट्राई कर सकते हैं। फिलहाल हम लोग इसकी प्रोग्रामिंग को देखते हैं। प्रोग्रामिंग में सबसे पहले आप लोगों को A V R slash I O dot H नाम की हेडर फाइल को इंक्लूड करना है। इसके बाद हम लोगों का मेन फंक्शन आएगा और नेक्स्ट हम लोगों का मेन फंक्शन के अंदर हम लोगों को पी बी ज़ीरो लाइन को एज आउटपुट लाइन डिफाइन करना होता है। तो उसके लिए आप लोगों ने D D R B is equal to zero X zero one लिखना पड़ेगा। और इनिशियली जो हम लोगों की एल ई डी है उसको हम लोग ऑन रखना चाहते हैं, तो उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों को पोर्ट बी को ज़ीरो एक्स ज़ीरो वन करना पड़ेगा। नेक्स्ट हम लोगों को Timer 0 के लिए क्लॉक सोर्स सेलेक्ट करना है और प्री स्केलर सेलेक्ट करना है। तो उसके लिए आप लोगों ने T C C R zero को कुछ ये वैल्यूज़ दी। तो इससे बेसिकली होगा क्या, Timer 0 के लिए जो हम लोग क्लॉक सोर्स को यूज़ करेंगे वो इंटरनल ऑसिलेटर से ही यूज़ करेंगे और इसका जो प्री स्केलर होगा वो 1024 होगा। नेक्स्ट हम लोगों का Timer 0 की जो इनिशियल वैल्यू है वो 0 रहती है, तो वो चीज़ आप लोगों ने यहाँ पर T C N T zero में लिखी है। नेक्स्ट हम लोगों का यहाँ पर ये एक इनफाइनाइट लूप है। अब इस लूप में बेसिकली हो क्या रहा है, देखिए हम लोग पोर्ट बी में पोर्ट बी दे रहे हैं, तो पोर्ट बी इनिशियली आप लोगों का क्या है वो ज़ीरो एक्स ज़ीरो वन है। तो बेसिकली यहाँ पर होगा क्या, हम लोग अपनी एलईडी को ऑन रखेंगे जब तक कि Timer 0 की वैल्यू 255 रीच नहीं करती है। और जैसे ही हम लोगों का Timer की वैल्यू 255 रीच करेगी वैसे ही हम लोग अपना जो पोर्ट है उसकी वैल्यू को कॉम्प्लीमेंट कर देंगे। तो होगा क्या, यहाँ पर आप देखिए इनिशियली यहाँ पर जो एलईडी थी वो हमारी ऑन थी, ओके, और जैसे ही ये वैल्यू 255 रीच की हम लोगों ने इसको कॉम्प्लीमेंट कर दिया, ये कॉम्प्लीमेंट का साइन है। तो यहाँ पर क्या होगा, हम लोगों का जो एलईडी है वो ऑफ हो जाएगी, ओके। तो पोर्ट बी में अब आपकी जो वैल्यू है वो क्या है, ऑफ है। तो अगेन हम लोगों का ये लूप यहाँ पर आएगा और इस कंडीशन में आप देखिए हम लोगों का पोर्ट बी जो है वो अब ऑफ हो चुका है, तो ये आप लोगों का ऑफ हो जाएगा।
और ये तब तक ऑफ रहेगा अगेन जब तक हम लोगों का जो Timer है 255 रीच नहीं करता है। और जैसे ही ये अगेन 255 रीच करेगा, आप लोगों का जो पोर्ट है उसके स्टेटस को हम कॉम्प्लीमेंट करेंगे। तो जो हम लोगों का यहाँ पर वैल्यू थी वो ऑफ थी, तो वो अगेन ऑन हो जाएगी और फिर से ये तब तक ऑन रहेगी जब तक हम लोगों का Timer 255 रीच नहीं करता है। सो, ये हम लोगों का प्रोग्राम है इस टास्क के लिए। सो, इसके बाद हम लोग इसको यहाँ से बिल्ड कर लेते हैं। सो, बिल्ड हो चुका है हम लोगों का ये प्रोग्राम। नेक्स्ट हम लोग इसको सिमुलेट करके देख लेते हैं। सिमुलेशन के लिए आप लोगों को यहाँ पर डबल क्लिक करना है और आप लोगों को यहाँ से अपनी हेक्स फाइल को सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट आप लोग यहाँ से ओके क्लिक करेंगे। सो, अब रन करते हैं हम लोग अपने सिमुलेशन को। सो, देख सकते हैं आप लोग, ये हम लोगों की कुछ स्क्वायर वेव्स जनरेट हुई हैं। तो इसको थोड़ा सा मैं जूम इन करके देखता हूँ। ओके, नेक्स्ट हम लोगों को इन पल्सेस का विड्थ मेजर करना है। तो उसके लिए मैं इस ऑटो को ऑफ करता हूँ और कर्सर को हम लोग ऑन कर लेते हैं। सो, ये हम लोगों का रेफरेंस टाइम है जो ज़ीरो सेकेंड से स्टार्ट होता है और जैसे जैसे आप लोग आगे बढ़ेंगे वैसे देखेंगे जैसे ये 260 मिली सेकेंड्स इसकी वैल्यू होती है, हम लोगों का पल्स जो है अपने स्टेटस को चेंज करता है। और इसके बाद अगर आप आगे बढ़ें तो यहाँ पर आप देखेंगे समथिंग अराउंड 520 मिली सेकेंड्स के बाद अगेन हम लोगों का ये जो पल्स है वो ऑफ होगी और फिर अगेन ऑन होगी, ऑफ होगी, ऑन होगी। सो आई होप आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। अगर आप लोगों के कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इंटरप्ट को यूज़ करेंगे Timer 0 के साथ। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड लोगों के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।